नमस्कार दोस्तों, RJ Easy Concept में आपका स्वागत है। और आज हम साइंस का एक और सेशन लेंगे जिसमें पढ़ेंगे तीन नियम के बारे में। अब वो तीन नियम कौन-कौन से, ध्यान दीजिएगा भाइयों। चलते हैं, हमारा जो पहला नियम क्या रहने वाला है। इससे पहले मैं बता दूं कि मध्यकालीन भारत, राजस्थान अध्ययन और करंट अफेयर के बारे में अगर आप डे टू डे जानना चाहते हो तो Unacademy का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाए और ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करें और बेनिफिट उठाए। चलिए भाइयों पढ़ते हैं पहला हमारा नियम कौन सा, ग्रहों की गति से संबंधित केपलर के नियम। एक बात बता दूं भाइयों, ये केपलर के नियम आपके हर जो वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनमें ज़रूर पूछे जाते हैं, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लर्न करें आप। देखिए भाइयों क्या है हमारा पहला नियम केपलर का, कि प्रत्येक ग्रह सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में क्या करते हैं भाइयों, परिक्रमा करते हैं, सभी को पता है। तथा सूर्य ग्रह का कक्षा के एक फोकस बिंदु पर स्थित होता है। मतलब सूर्य जो होता है भाइयों एक सेंटर में स्थित होता है और बाकी जो हमारे ग्रह है भाइयों वो सूर्य के चारों ओर क्या करते हैं, परिक्रमा करते हैं। ये केपलर का प्रथम नियम था, केपलर द्वारा दिया गया। देखिए भाइयों अगला नियम क्या है कि प्रत्येक ग्रह, प्रत्येक ग्रह का क्षेत्रीय वेग जो होता है भाइयों नियत रहता है। जो क्षेत्रीय वेग होता है वह नियत रहता है, नियत रहता है। इसका कहने का अर्थ ये रहा कि जैसे पृथ्वी है तो एक नियत वेग से वो चलती है। अब देखिए भाइयों इसका प्रभाव ये होता है कि जब सूर्य ग्रह सूर्य के निकट होता है, जब भी ग्रह सूर्य के निकट होता है तो भाई उसका वेग बढ़ जाता है और जब वह दूर होता है तो उसका वेग कम होता जाता है। ठीक है भाइयों, बिल्कुल सिंपल सा था इसका सेकंड नियम। तीसरा नियम है जो एग्जाम में सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है और मेनली तीसरा नियम इसका इंपॉर्टेंट है। क्या है भाइयों, सूर्य के चारों ओर ग्रह एक चक्र जितने समय में लगाता है। वापस पढ़ देता हूँ भाइयों, सूर्य के चारों ओर ग्रह एक चक्र जितने समय में लगाता है उसे उसका परिमाण, उसका क्या कहते हैं, परिमाण काल कहते हैं। अब देखिए भाइयों, परिक्रमण काल का वेग सूर्य ग्रह की सूर्य से औसत दूरी के घन के अनुक्रमानुपाती होता है। ठीक है भाइयों, तो ये तीसरी लाइन इस प्रकार पूछी जाती है कि परिक्रमण काल का वेग यानी टी ग्रह की सूर्य से औसत दूरी यानी डी के क्यूब घन यानी क्या होगा भाइयों, क्यूब या घात तीन क्या अनुक्रमानुपाती होता है। ये किसका नियम है, तो हम क्या कहेंगे, ये केपलर का तीसरा नियम है। आगे चलते हैं भाइयों, अगला नियम लेते हैं आर्किमिडीज का सिद्धांत। एग्जाम में एक समय ऐसा था भाइयों जब आर्किमिडीज और न्यूटन के जो सिद्धांत थे सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाने वाले और सबसे एग्जाम के फेवरेट टॉपिक होया करते थे। तो देखिए भाइयों आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या कहता है कि जब कोई वस्तु द्रव, जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूरी अथवा आंशिक रूप से डुबोई जाती है, यानी जैसे आपकी बाल्टी है, बाल्टी आप पानी में डुबोगे या तो पूरी डुबो दोगे या आंशिक रूप से डुबोगे तो उसके भार में कमी का आभास होता है। आपने देखा होगा जब बाल्टी जब पानी के अंदर पूर्णतः सम, मतलब डूब जाती है तो उसके भार में बड़ा मतलब यूँ आभास होता है, कमी का आभास होता है और आसानी से ऊपर आने लगती है हमारे से। तो देखिए भाइयों, भार में ये आभास कभी वस्तु द्वारा हटाए गए, भार में जो आभास होता है भाइयों वो वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होता है। कहने का अर्थ ये रहा भाइयों कि जो बाल्टी के द्वारा द्रव हटाया जाएगा उसके बराबर इसका क्या होगा, आभासी भार होगा। इसे आर्किमिडीज का सिद्धांत कहते हैं और रियल में इसका सूत्र के रूप में इसका सिद्धांत क्या है भाइयों, आपेक्षिक घनत्व बराबर वस्तु का घनत्व या कह सकते हैं पानी का घनत्व। याद रखिएगा, आपेक्षिक घनत्व बराबर वस्तु का घनत्व या कह सकते हैं पानी का घनत्व। इंपॉर्टेंट है भाइयों। देखिए अगला चलते हैं कि प्लवन के नियम। अब प्लवन के नियम का क्या अर्थ है, देखिए भाइयों, जब कोई वस्तु आंशिक अथवा पूर्ण रूप से किसी द्रव में डुबोई जाती है, कैसे कोई वस्तु आंशिक या पूर्ण रूप से डुबोई जाती है तो उसके भार में कमी आ जाती है। उसके भार में क्या आती है भाइयों, कमी आ जाती है। ये कमी वस्तु पर द्रव के उत्प्लावन बल के कारण होती है। किस बल के कारण होती है भाइयों, याद रखिएगा, उत्प्लावन बल। अब देखिए भाई, उत्प्रेक्ष ऊपर की ओर कार्य करता है, ठीक है, उत्प्लावन बल किस तरफ कार्य करेगा, ऊपर की ओर। साथ ही वस्तु का भार नीचे की ओर कार्य करता है। क्यों करता है, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण नीचे की तरफ लगता है, तो वस्तु का भार जो होता है एम जी, वो नीचे की तरफ लगेगा। अगर कोई भी वस्तु ले लो तो उसका क्या लगेगा, भार जो होगा नीचे की तरफ होगा, उसका मान कितना होता है, एम इंटू जी। ठीक है भाइयों, तो देखिए साथ ही वस्तु का भार नीचे की तरफ कार्य करता है, अतः जब कोई वस्तु किसी द्रव में डुबोई जाती है तो उस पर दो बल कार्य करते हैं। अगर द्रव में कोई वस्तु डुबोई जाएगी तो उस पर दो बल कार्य करेंगे। वो दो बल कौन कौन से है भाइयों, पहला बल क्या होगा, उत्प्लावन बल, और दूसरा बल क्या होगा भाइयों, भार, या कह सकते हैं एम जी या गुरुत्वाकर्षण। देखिए भाइयों, आप देखिए एक चीज और पढ़ लेते हैं इसी के साथ जो एग्जाम में काफी बार पूछी गई है और रेलवे की सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि वायु दाब और मौसम। क्या है भाइयों, वायु दाब और मौसम। यदि वायु दाब मापी, आपने देखा होगा वायु दाब मापी का पारा अचानक गिर जाता है तो समझना चाहिए कि तेज आंधी, तूफान या वर्षा आने की संभावना रहती है, क्योंकि जब आंधी या वर्षा आने वाली होती है तो वायु दाब, वायुमंडल का दाब तुरंत घट जाता है। भाइयों याद रखिएगा, बैरोमीटर का अगर पारा अचानक नीचे गिर जाए तो क्या होगा भाइयों, एक ही बात समझिएगा कि तेज आंधी, तूफान, वर्षा आने की संभावना है। ठीक है भाइयों, क्यों आता है, क्योंकि इसका कारण दे रखा है। अब देखिएगा भाइयों, यदि वायु दाब मापी में पारा अचानक बढ़ जाए तो समझना चाहिए कि मौसम स्वच्छ रहेगा। ठीक है भाइयों, अगर बैरोमीटर का पारा अचानक बढ़ जाए तो क्या रहेगा भाइयों, मौसम स्वच्छ रहेगा। मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ अन्य फैक्ट के साथ।